Subscribe कीजिए MODERN COMPUTER INSTITUTE के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ symbol ऑप्शन के बारे में, जो कि आपको Microsoft Office Word 2016 में इंसर्ट टैब के अंदर सिंबल्स ग्रुप में मिलता है। नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक और स्वागत है आपका MODERN COMPUTER INSTITUTE के यूट्यूब चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अभी हम लोग Microsoft Office Word ओपन कर लेंगे। ब्लैंक डॉक्यूमेंट इंसर्ट में आए, आपको यहाँ मिलेगा symbol, सिंबल्स ग्रुप के अंदर। तो सिंबल्स होता है क्या, ढेर सारा ऐसा सिंबल्स है जो कि आपके कीबोर्ड में अवेलेबल नहीं है, तो उसका अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप यहाँ से symbol से यूज कर सकते हैं। जैसे अल्फ़ा का हो गया symbol, बीटा का हो गया, या थीटा हो गया आपका, या फिर पाई का symbol हो गया, म्यू का symbol हो गया, ओम का symbol हो गया। ढेर सारा ऐसा symbol है जो कि आपके कीबोर्ड में अवेलेबल है ही नहीं, तो वो सब symbol का आप यूज यहाँ symbol में आके कर सकते हैं। जैसे क्लिक किए, आपको जो भी symbol चाहिए आप डायरेक्ट यहाँ से भी इंसर्ट कर सकते हैं। उसको क्लिक करके क्लिक किए, क्लिक किए, जो भी symbol चाहिए आप डायरेक्ट यहाँ से भी इंसर्ट कर सकते हैं। अलग-अलग टाइप का यहाँ पर आपको symbol मिल जाता है। उसके बाद symbol में आए, यहाँ आपको नीचे मिलता है मोर सिंबल्स। अगर आप यहाँ आते हैं तो वही सब symbol आपको यहाँ भी मिलेगा और उसके अलावा भी ढेर सारा symbol मिलेगा। जैसे ये ओम का symbol, क्लिक किए, इंसर्ट, ढेर सारा यहाँ symbol है। जैसे इन्फिनिटी का symbol, इंसर्ट। जो भी आप symbol इंसर्ट करना चाहते हैं यहाँ से उसको सेलेक्ट कीजिए और इंसर्ट कर दीजिए। उसके बाद दूसरा और तरीका है, हर एक symbol का अपना करेक्टर कोड होता है, उस करेक्टर कोड के थ्रू भी आप इसको इंसर्ट कर सकते हैं। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर करेक्टर कोड है, ये करेक्टर कोड के थ्रू भी आप उसको इंसर्ट कर सकते हैं। तो जैसे अल्फ़ा को क्लिक किए तो इसका आप करेक्टर कोड देख सकते हैं जीरो थ्री बी वन है। और उसके बाद आपको करना है क्या, अल्ट एक्स प्रेस करना है कीबोर्ड से, जीरो थ्री बी वन क्लोज किए इसको, इंटर करते नीचे आए, थोड़ा सा साइज बढ़ा लेते हैं ताकि आपको बड़ा दिखे। इंसर्ट में आए, zero three B one, zero three capital B one type किए और कीबोर्ड से आपको अल्ट एक्स दबाना है। अल्ट एक्स देख सकते हैं ये आपका अल्फा आ गया। अगर आप इसका करेक्टर कोड भी याद करते हैं, याद रखते हैं, तो आप उसका आसानी से तुरंत यूज कर सकते हैं। जैसे बीटा हो गया आपका zero three B two, zero three B two और अल्ट एक्स, ये आपका बीटा आ गया। करेक्टर कोड याद रखने से आप इजी वे में तुरंत symbol को ऐड कर सकते हैं। जैसे आपका पाई है zero three C zero, Zero three C zero alt X, ये आप देख सकते हैं पाया गया। तो ये आपका हुआ करेक्टर कोड के थ्रू इंसर्ट करना। डायरेक्ट भी इंसर्ट किए हम लोग और करेक्टर कोड के थ्रू भी इंसर्ट किए। अगला है क्या, आपको जिस symbol का ज़्यादा ज़रूरत पड़ रहा है आप उसका Shortcut Key भी बना सकते हैं। जैसे अल्फ़ा को क्लिक किए, Shortcut Key, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बॉक्स दे दिया आपको जहाँ लिखा हुआ है प्रेस न्यू Shortcut Key और कमांड आपका क्या है अल्फ़ा, यानी कौन सा Shortcut Key टाइप करें यानी प्रेस करें जो कि आपका अल्फ़ा symbol इंसर्ट हो जाए आपके वर्ड डॉक्यूमेंट में। यहाँ पर आपको वैसा Shortcut Key यूज करना है जो कि पहले यूज नहीं हुआ हो। जैसे आपका कंट्रोल ए पहले से यूज हो रहा है ऑल सेलेक्ट के लिए, कंट्रोल बी बोल्ड के लिए यूज हो रहा है, कंट्रोल सी कॉपी के लिए यूज हो रहा है। अलग अलग आपका शॉर्टकट है जो कि आपका पहले से यूज हो रहा है। तो यहाँ पर कुछ यूनिक कुछ अलग यूज करेंगे। जैसे अभी आप कंट्रोल ए देते हैं तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है साहब currently assigned to edit select all, यानी सेलेक्ट ऑल के लिए कंट्रोल ए का यूज हो रहा है। यहाँ पर अनअसाइंड लिखा हुआ आएगा जिस Shortcut Key में, उसका आपको यूज करना है। जैसे मैं यहाँ पर देखता हूँ अल्फ़ा है तो अल्ट ए, आप देख सकते हैं यहाँ अनअसाइंड है, असाइन करेंगे ये करंट की में ऐड हो जाएगा, ऐड हो गया, क्लोज क्लोज अल्ट ए, देख सकते हैं ये आपका अल्फ़ा आ रहा है। और एक हम लोग बना के चेक करते हैं, जैसे बीटा का symbol में आए, मोर symbol, बीटा को सेलेक्ट किए, Shortcut Key, यहाँ पर अल्ट बी टाइप करते हैं, अल्ट बी अनअसाइंड, असाइन किए, करंट की में आ गया ये आपका, close close alt B type करते हैं, ये देख सकते हैं आप बीटा आ रहा है। अगर आपको डिलीट करना है, अगर आप चाहते हैं शॉर्टकट हम डिलीट कर दें, तो जैसे आपने ऐड किया वैसे आप डिलीट भी कर सकते हैं। symbol में आए, मोर symbol, आप जिसका बनाए हैं Shortcut Key उसी symbol को क्लिक करके Shortcut Key में आना होगा और फिर करेंट की में आपको वो Shortcut Key दिखेगा, उसको सेलेक्ट करके रिमूव करना होगा। रिमूव, क्लोज, फिर बीटा सेलेक्ट किए, Shortcut Key, alt B select किए, रिमूव, क्लोज, क्लोज। अब देख सकते हैं यहाँ पर अल्ट ए प्रेस करते अब नहीं आ रहा है, तो ये आपका रिमूव हो चुका है। अगला आपका AutoCorrect, मोर symbol में आए, यहाँ आपको मिलता है AutoCorrect. आप AutoCorrect के थ्रू वर्ड को भी AutoCorrect करवा सकते हैं और symbol को भी AutoCorrect में ऐड करके यूज कर सकते हैं। जैसे अल्फ़ा को क्लिक किए, अल्फ़ा सेलेक्ट हुआ आपका, उसके बाद AutoCorrect, हम चाहते हैं जब भी ए एल लिख के स्पेस या इंटर करें तो अल्फ़ा आ जाए। ए एल यहाँ रिप्लेस में टाइप कर दिए, अब बीच में आपका यहाँ फॉर्मेटेड टेक्स्ट में अल्फ़ा ऐड है, ऐड कर दिए। जैसे ही आप ऐड बटन को क्लिक कीजिएगा यहाँ लिस्ट में ये आपका ऐड हो जाएगा, ऐड ओके क्लोज। अब देख सकते हैं ए एल स्पेस अल्फ़ा आ गया। आप इसी तरह से दूसरा भी ऐड कर सकते हैं, जैसे मोर symbol में आए, इस बार म्यू को ऐड करते हैं, AutoCorrect, रिप्लेस में हम चाहते हैं जब भी एम यू लिखे तो म्यू आ जाए, ऐड कर दिए, okay close, M U space mu आ गया। तो इस तरह से आप जिस भी symbol का AutoCorrect बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। अब इसको भी हम लोग रिमूव कर लेते हैं। symbol में आए, मोर symbol. आपको ये याद रखना होगा इसमें कि आप रिप्लेस में कौन सा लेटर देके उसको ऐड किए AutoCorrect में। तो AutoCorrect में फिर से आए, एम यू यहाँ पर टाइप किए, देख सकते हैं ये आपका म्यू आ गया, इसको हम लोग डिलीट कर दिए। उसके बाद ए एल टाइप किए, आप देख सकते हैं यहाँ आपका लिस्ट में अल्फ़ा आया, सेलेक्ट भी है, इसको डिलीट कर दिए, क्लोज क्लोज। अब देखिए ए एल टाइप किए, स्पेस नहीं आया अल्फ़ा, एम यू टाइप किए, म्यू नहीं आया। तो इस तरह से आप AutoCorrect में symbol को ऐड कर सकते हैं। अब अगला एक और ज़्यादा इम्पोर्टेंट ऑप्शन है, आप AutoCorrect के थ्रू वर्ड को AutoCorrect कैसे करवाइएगा। तो उसके लिए symbol में आए, मोर symbol, AutoCorrect. जैसे हम चाहते हैं क्या के आर लिखे तो कुमार आ जाए, एस आई लिखे तो सिंह आ जाए, एम एल लिखे तो मंडल आ जाए, सी एच लिखे तो चौधरी आ जाए। इस तरह से हम अलग अलग टाइटल ऐड करना चाहते हैं, इसलिए क्योंकि वर्ड डॉक्यूमेंट में ऐसा को आप काम कर रहे हैं कि आपको ढेर सारा टाइटल बार बार लिखना पड़ रहा है, तो उसके लिए आप AutoCorrect का हेल्प ले सकते हैं। या फिर हम चाहते हैं जैसे ही हम बी एस ई बी लिखें तो बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड आ जाए, तो उसके लिए हम लोग कैसे ऐड करेंगे ये देखिए, आपको रिप्लेस में वो वर्ड टाइप करना होगा जिसके साथ आप रिप्लेस करवाना चाहते हैं। जैसे हम के आर लिखें तो कुमार आ जाए। अब आपको यहाँ पर लिखना होगा, फॉर्मेटेड टेक्स्ट है अभी इसलिए आप लिख नहीं सकते हैं, उसके लिए आपको यहाँ पर प्लेन टेक्स्ट ऑप्शन को चूज करना होगा। अब यहाँ पर अपने अनुसार लिख सकते हैं, आपको जो भी लिखना है। जैसे हम चाहते हैं के आर लिखे तो कुमार आ जाए, इधर कुमार लिख दिए, ऐड कर दिए। उसके बाद हम चाहते हैं एस आई लिखे तो सिंह आ जाए, एस आई यहाँ पर सिंह लिख के ऐड कर दिए, ऐड। हम चाहते हैं सी एच लिखे तो चौधरी आ जाए, सी एच चौधरी ऐड कर दिए। हम चाहते हैं एम एल लिखे तो मंडल आ जाए, इंटर, या तो आप ऐड को क्लिक भी कर सकते हैं। एस ए लिखे तो सहनी आ जाए, ऐड। उसके बाद हम चाहते हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड, इसको भी ऐड कर दें। तो इधर पहले हम लोग टाइप करते हैं, जैसे मैंने टाइप कर दिया बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड। अब अगर हम लोग यहाँ पर बी एस ई बी लिखते हैं तो प्रॉब्लम ये करेगा कि अगर आप कहीं पर शॉर्ट इसका लिखना चाह रहे हैं बी एस ई बी, तो वहाँ पर जैसे आप शॉर्ट टाइप करके इंटर या स्पेस कीजिएगा तो ये तो आपका फुल आ जाएगा, तो ये आपका प्रॉब्लम करेगा। तो यहाँ पर कुछ अलग देते हैं, जैसे B S E B P लगा देते हैं, पी फॉर पटना, B S E B P add कर दिए इसको, ओके क्लोज। अब ये देखिए आपके काम को कितना ज़्यादा इजी कर देगा। जैसे आपको सुरेश मंडल लिखना है, सुरेश टाइप किए एम एन स्पेस मंडल आ गया। राजेश कुमार चौधरी लिखना है तो यहाँ पर राजेश लिखें, के आर लिखें, कुमार आ गया, सी एच लिखें, स्पेस किए, चौधरी आ गया। जैसे सुमन कुमार सिंह लिखना है तो यहाँ पर सुमन लिखे, के आर दिए, स्पेस कुमार आ गया, एस आई लिखे, सिंह आ गया। जैसे Deepak Kumar Sahani लिखना है तो यहाँ पर दीपक दिए, के आर दिए, स्पेस किए, कुमार आ गया, एस ए दिए, स्पेस किए, सहनी आ गया। तो इस तरह से आप अलग अलग वर्ड को ऐड कर सकते हैं AutoCorrect में। अब और एक ऐड किया था मैंने B S E B P, B S E B P space. अब देख सकते हैं ये बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड आ गया। जैसे ही B S E B P लिख के स्पेस किया, या तो आप इंटर भी कर सकते हैं। तो ये आपका हुआ AutoCorrect. आपका इस तरह से आज इंसर्ट टैब का टोटल ऑप्शन कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम लोग अगले वीडियो में सीखेंगे डिजाइन टैब के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक Share करना ना भूलें। बताए गए ऑप्शन में आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप इस चैनल में न्यू आए हैं तो नीचे दिए गए रेड Subscribe बटन को क्लिक करके चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। Thanks for watching.